हलो दोस्तों गुड मॉर्निंग सौगात थे पुगार फिर से आप सभी का मिस्राजी टेक्निकल यूटूब चैनल में दोस्तों आज है 17 अप्राइल और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज की दिन के सभी इंपोर्टन करेंट अफेर के कुश्शन के बारे में पूरी वीडियो द्यान से देखेगा वीडियो देखनेक बाद आप इसकी कुईज भी जरूद साल्व कर लीजिगा चले बात करते हैं लाज देके कुश्शन की लाज देका पहला कुश्शन मैं आप से पुशा था हाली में किस संस्थान ने प्राहण वायू नाम का एक पो चले बात करते हैं आज के पहले कुश्शन की आज का पहला कुश्शन है हाले में किस राज ने वाय असार निर्मार पोर्टल लांच किया तो अभी हाली में दोस्तों आंधर प्रदेश राज सरकार ने वाय असार निर्मार पोर्टल लांच किया है इसके साथ ही एक और पोर पोटल लांज किया है अंद्रप्रदेश सरकार में अब दोनों क्यों लांज किया गया है इसके पीछे का कारण मैं आपको बता देता हूं पहले बात करते हैं यसर निर्मार पोटल की दोस्तों यह पोटल जो सीमेंट प्राप्त करने वाले होंगे तो उनके लिए लांज किया जाएगा ठीक है दूसरा जो लांज किया गया है मैंने आपको बताया आंद्रप्रदेश इंडेस्ट्रीज कोविड-19 पोर्टल ये क्यों लांज किया गया है तो ये दोस्तों लांज किया गया है इसलिए कि इस पोर्टल की माध्यम से स्टेट के जितने भी MSME होंगे MSME का मतल एक रिजिस्ट्रेशन कराना होगा तो उस रिजिस्ट्रेशन का प्रोसेस इसी वेबसाइट पर होगा इसी पोर्टल पर होगा फिर से समझा दे रहा हूं नहीं जमन में आया तो जितने भी MSME होंगे वो इस पोर्टल की माध्यम से खुद को रेजिस्टर करेंगे और फिर वही लोग COVID-19 से रिलेटर जो प्रोड़क्ट्स हैं उनका मानुफेक्ट्रिंग कर पाएंगे और उनकी सप्लाई कर पाएंगे राज्य में क्लियर अबिल्कुल तो ये दो पोटल लांज किया है आन्दप्रदेश सरकार में अप्शन कुछ होर दिख रहे हैं इनके बारे में हम लोग डिसकस कर लेते हैं उत्तर प्रदेश दोस्तों अभी बना था पूल टेस्टिंग सुरू करने वाला पहला राज्य गोवा बना था गोविड़-19 के इलाज के लिए राजधानी अभी है है हैदराबाद, आगे चलकर तीन हो सकती है, कौन-कौन सी, एक होगी अमरावती, एक होगा विसाखा पतनम और एक होगी कुर्नूल तो ये तीन राजधानी आगे हो सकती है, प्रस्तावपारित किया जा चुका है इसके लिए जगन मोहन रेटी जी, YSR कांग्रेस पार्टी से यहां के हैं चीफ मिनिस्टर, गवर्नर हैं विश्वा वुशन हर्चंदर जी आंद प्रदेश से ही तो उस्तो तेलंगाना अलग हुआ था, तेलंगाना 2 जून 2014 को आंद प्रदेश से अलग हुआ और किसी किसी आंद प्रदेश बार्दर सेयर करता है तो यह बार्दर सेयर करता है ओडिसा से, चतिसगर से, तेलंगाना से, करनाटका से और तमिलनाट से क्लियर है, अच्छा दूस्तो भारत का 25 वा और सबसे लास्ट हाई कोट आंद प्रदेश का ही खोला गया, ठीक है, अब भारत में 25 हाई कोट है, दूसरा एक और important point आंद प्रदेश से कि भारत का 18 और आखरी या लास्ट अभी तक का जो रेलवे जोन है, वो भी विसाका पत पतनम में है, नाम है उसका दक्षिर तटिये रेलवे जोन, ठीक है, साउठ कोस्टल रेलवे जोन है, इसे भी याद रखेगा, तो अब भारत में 18 रेलवे जोन है और 25 हाई कोट है, ये दो पॉइंट आंद प्रदेश से आपको याद रखने है, नेक्स्ट बात करते है, न उनस्को का ये 44 विश्व धरोहर समित्य होता है, इसके पीछे का कारण है COVID-19 महामारी, बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है, तो इसका आयोजन दोस्तों होना था 29 जून से लेकर के 9 जुलाई तक, लेकिन फिलहाल के लिए ये अस्थागित कर दिया गया है, यानि पोस्ट प इसका हेटकॉर्टर है पेरिस में, फ्रांस में, और इसके महानिदेशक हैं आंद्रे अजूले, इसके स्थापना हुए थी 1946 में, चाइना की बारे में अगर बात करें तो चाइना देख लिजे मैप में, बिजिंग है यहां की राजधानी, यहीं पर होना है 2022 का सीथ कालिन औलम्पिक खेल, रैन में भी या युवान है यहां की करेंसी, संसद है प्यूपल्स कांग्रेस और यहां की जो राजभासा है वो मानक चीनी है या मंदार इन जिस से कहते हैं, ठीक है, सबसे बड़ा नगर है संहाई, सी जिन पिन यहां की है प्रेसिडेंट, अच्छा अभ आप फर मर्र भी पूर्ट आ जाती है तो मैं आपको जोल भताओंगा नेक्स्ट बात करते हैं, किस देश ने भारत बेगत को सबस्पोस का अर्ट भारत से इसके लिए किया है 155 मिलियन डॉलर की डील कितने की 155 मिलियन डॉलर की डील यह हुई है और इस डील की तहट अमेरिका भारत को 10 MGM-84 हारपून ब्लॉक सेकंड एयर लांच्ट एंटीशिप मिसाइल देगा ठीक है नाम में लिख दे रहा हूं लंबा नाम है और टार एकसरसाइज टार्पीड होगा तो जैसे कि मैंने आपको बताया यह टोटल दील हुई है 155 मिलियन डॉलर की अच्छा अभी फरवरी में दोस्तों 24-25 फरवरी को डॉनाल्ड टरंप आये थे भारत में आपको याद होगा नमस्ते ट्रंप का आयोजन किया गया था तो उस ट टॉलर है यहां की करेंसी कांग्रेस हैं यहां की संसत का नाम डॉनाल्ड टरंप 45 यहां के प्रेसिडंट हैं दुनिया की सबसे बड़ी अर्थवस्था अभी तक तो थी अमेरिका की ही अब कोविड-19 के बाद देखा जाता है किसकी होगी नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट है किस देख ने भारत को कोविड-19 का तेजी से परिच्छन करने के लिए 6.5 लाख मेडिकल किट भेजे हैं दोस्तों भारत चाइना से मंगाया है 6.5 लाख मेडिकल किट किसके लिए कोविड-19 का तेजी से परिच्छन के लिए अब इस 6.5 लाख मेडिकल किट मे दोस्तों 5.5 लाक यानि 5.5 लाक जो किट है वो तो होगा दोस्तों एक प्रकार का rapid antibody kit और बाकी का बचा एक लाक किट जो होगा वो आर्याने extraction kit होगा ठीक है तो ये टोटल 6 लाक किट मेडिकल किट चाइना ने भारत को भेजी है ये तो first stage के तायत है अभी आगे और डील हुई है और भी ये बेज सकता है तो चाइना से ये चाइना के ग्वांग जू एरपोर्ट से ये आया हुआ है इंडिया में तो भारत जिससे कोविड-19 का तेजी से परिच्छड कर सके चाइना के बारे में हम लोग जाने लिए हैं आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट है हाली में किस कंपनी को सामाजिक नवाचार के लिए एडिसन पुरुसकार दिया गया तो अभी हाली में टाटा पावर को दिया गया सामाजिक नवाच के लिए एडिसन पुरुसकार सबसे पहले जानिए यह एडिसन पुरुसकार होता क्या है दोस्तों यह इनुवेशन को और इनुवेटर को दिया जाता है इसकी सुरुवात हुई 1987 से और यह दिया जाता है एडिसन की याद में एडिसन कौन थे आपको बताने की ज़रूत न और ने एक Club Energy Campaign चलाय था Hashtag Switch Off to Switch On क्या चलाय था Club Energy Hashtag Switch Off to Switch On नामका एक Campaign उसी के लिए दिया गया अब इसके तहत 2007 से इसने 29.8 million unit से ज्यादा का पावर बचत किया था बजली की बचत किया था टाटा पावर इस वज़से इसको दिया गया है टाटा पावर का Headquarter है मुंबई मे और इसके CEO है प्रवीर सिन्हा कौन है प्रवीर सिन्हा जी नेक्स्ट बात गनेक्स्ट है तेरहवां International Arab Fiction Award 2020 किसे दिया गया तो यह दिया गया दोस्तों अब्देलोहाब अस्साईय को किसे अब्देलोहाब अस्साईय को यह दोस्तों एक Algeriai लेखक है और इन्नोंने जीत ल नाम आप लोग नोट करते चलो इसलिए मैं दो-दो बार नाम रिपीट कर रहा हूं उपन्यास का नाम है दाइस पॉर्ट एंड कोट इन्होंने 2018 में लिखा था 2018 में ये पब्लिश हुई थी ठीक है अब देलोहाब असाइवी जिसकी वाज़े से इनको ये वाड दिया गया है इस आवार्ट के तहत प्रुसकार रासी दी जाईगी टूटल पचास हजार डॉलर की अब ये तेरह हुआं इंटरनेशनल अरफ फिक्सन आवार्ड जो है ये होता क्या है किसके दौरा दिया जाता है तो इस दिल्धने अरफ जगत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा और स सबसे सम्मानित साहित्तिक प्रुष्कार होता है ठीक है लिटेशर अवाड होता है यह लंदन के जो बुकर प्राइस फाउंडेशन है उसके द्वारा ही दिया जाता है और इस बार अब्देलोहाब असाई इसके नए मिटयर से वह ल Hashis को दिया गया नेकस्ट करते हैं नेकस्ट पेटियम जर्ल इंसरेंज लिम्टाट के नहें 10 में headquarter इसका noida में और इसके founder और CEO है विजय सेखर सर्माजी जो आपको ए अप्शन में दिख रहे हैं एक नाम और दिख रहा है सतीज कुमार गुपता जी का C option में ये कौन है ये दोस्तों Paytm payments bank के MD और CEO है इनका भी नाम याद रखे नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट है Care Ratings के प्रबंद निदेशतक और मोखे कारिकारी अधिकारी कौन मनें यानि MD और CEO कौन मनें तो Care Ratings के MD और CEO बन गए हैं दोस्तों अजय महाजन जी अजय महाजन जी कौन है अजय महाजन दोस्तों ये शुरुवात में 1990 में Bank of America में country head के के लूप में काम कर चुके हैं ठीक है और अभी इससे पहले ये IDFC first bank में थे और अब बन गए हैं Care Ratings के प्रबंद निदेशक और मोखे कारिकारी अधिकारी क्लियर है अब बात आती है ये Care Ratings का होता है Care Rating दोस्तों एक credit rating agency होती है इसके अस्थापना हुई थी 1993 में मुंबई में इसका headquarter है तो अभी हाली में राकेश मोकासी की जगा पर इसने अजय महाजन को बनाया है अपना नया MD और CEO राजेश मोकासी जो थे ये दिसंबर 2019 मे और रहाल एके दे चुकी थे स्तीफा सर्सिंफा lange बात करते हैं नीक्सके बंचे पोकर स्टार्स इंडिया के ब्रैड मिजटर कौन एक बना है महंद्र शिंघ धोनी इनको पोकर स्टार इंडिया का बना गया है इससे पहले थे नवाजू दिन सित्द्ध की तो उनकी जगा पर बनाया गया है महंद्र सिंग धोनिको नेक्स्ट बात करते हैं अगला है भारत की पहली दूरस्त तो स्वास्त निगरानी प्रणाली कहां अस्थापित की गई तो भारत की सबसे पहली remote health monitoring system अस्थापित की गई है AIIMS का मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है आल इंडिया इंस्टिट्यूट ऑफ मेटिकल साइंस यानि एमस यह साउट फॉर्म में करते हैं तो एमस रिसी केस में यह अस्थापित की गई है भारत की पहली remote health monitoring systems ठीक है क्यों अस्थापित की गई है इसका मेन परपस है कि उत्त्राखंड स्टेट में क्योंकि रिसी केस परता है उत्राखंड में तो उत्त्राखंड स्टेट में कोविड-19 मरीजों की निगरानी करने के लिए लांच किया गया है और इसे डेबलब किया है एमस रिसी केस और भी एच इयल नहीं भेल जिसे करते हैं सौर्ट फॉर्म में भारत हैवी एलेक्रिकल्स लिम्टेड इन दोनों के द्वारा इसे बनाया गया है संयुक दूरूप से तो बार के पहली रिमोट हेल्थ मॉन्टिंग सिस्टम एमस रिसी केस में शुरू कई गई मैंने आपको कई बार बताया है जहां ही पहला पहली पहले जुड़ जाए समझ लीजे कुश्चन हो गया इंपोर्टन तो यह भी कुश्चन है इंपोर्टन तो बस दोस्तों फि वीडियोज का नोटिविकेसान आप तक प्रॉपरली नहीं पहुंच पाएगा चलिए बात करते हैं कुश्चन सबड़ देखी आज का पहला कुश्चन है आपके लिए वर्तमान में एस याई विकास बैंक के कितने सदस्ते देश जुड़े हुए हैं एड़ी में कितने सद कर देते हैं पहले थोड़ा सा ही उसके बाद बाद में एडिट करके उसी में डिटेल लिखा करते हैं तो ऐसे आप लोग मत किया कीजिए ऐसे में होता क्या है कि जो लोग नए आए रहते हैं उनको मौका नहीं मिल पाता है रोज रोज एक ही लोग अंसर करते रहते हैं वही पहला नाम है रवी संकर, मुहम्मद जारीफ, निलेश पटेल, साबीर आलम, राम कुमार, मनु पांडे, स्यामसेर कुमार, मुहम्मद एहते साम अली, सुभम कुमार, गुर्देव यादो, चांद, बाबु, पूजा चौधरी, मिथुन कुमार, नरेन मीना, मोबेरा खातुन चरन सिंग, तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, कैसी लगी आपको वीडियो, आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताएगा, वीडियो गर अच्छी लगी है, तो लाइक करके हमारा उत्सा बढ़ाईए, साथ ही इन दोनों इंपोर्टन वीडियोज को जरूर देख